अगर आप कुछ नया और डिफरेंट ट्राई करना चाहते हैं ना तो ये रेसिपी आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, क्योंकि आज हम शेयर करने वाले हैं बहुत ही अमेजिंग रेसिपी जो खाने में तो टेस्टी होती ही है, साथ ही साथ ये बनाने में भी बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो इसको देखकर तो आप समझ ही गए होंगे कि परवल की ही कोई रेसिपी हम शेयर करने वाले हैं। तो जी हाँ, अगर आप परवल नहीं भी खाते हैं ना तो इस रेसिपी को देखने के बाद गारंटी है कि आप परवल को खाना ज़रूर पसंद करेंगे। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। अगर उसके पहले आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं ना तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक और शेयर भी कीजिएगा। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे हमने आधा केजी परवल लिया हुआ है और इसको पानी से अच्छे से हमने साफ़ कर लिया है। तो ये देखिए, परवल जब भी लेना तो इस तरीके की रेसिपी बनाने के लिए परवल को हमेशा अच्छा फ्रेश ही इस्तेमाल करना है। एक या दो दिन का परवल इसमें बिल्कुल इस्तेमाल ना करिएगा, उससे क्या होगा ना, हमारी ये जो रेसिपी है ना वो एकदम परफेक्ट नहीं बनेगी। तो हमें ताज़ा ही परवल का इस्तेमाल करना है। तो अब इसे हम छील लेते हैं। तो इसका छिलका ना बहुत ही आसानी से हट जाता है। ये देखिए, तो छीलने की सहायता से इसको हम छील रहे हैं और इसे हल्का हल्का ही छीलना है, मतलब इसका सारा जो छिलका है उसे हटा लेना है। तो सारे परवल को हमने इसी तरीके से छील लिया है। अब इसे क्या करना है, थोड़े से आगे और पीछे से इसको हमें कट कर देना है। ये देखिए इस तरीके से। अब इसमें ना बीच में हमें एक कट लगाना है। ये देखिए, इसे अलग नहीं करना है, केवल बीच में हमें एक कट लगाना है इस तरीके से। कट लगाने के बाद क्या करना है, इसका जो अंदर का बीज है ना उसे हमें निकाल देना है, क्योंकि इसका ना इसमें कोई भी काम नहीं है और ये खाने में भी टेस्टी नहीं लगेगा और स्पेशली इस रेसिपी में तो इसका कोई काम नहीं रहता है। तो इसका जो बीज है ना इसको हम हटा देते हैं। तो देखिए सारे बीज को हमने इस तरीके से हटा लिया है। आप ये जो स्पून होता है ना उसके पीछे वाले पार्ट से इसको कट करके हटाएंगे तो बहुत ही आसानी से ये हट जाता है। तो यहाँ पे पानी हमने गर्म होने के लिए रखा हुआ था। पानी देखिए काफ़ी अच्छे से बॉयल होने लगा है ना। तो अब सारे परवल को ना हम इसमें डाल देते हैं और गैस के फ्लेम को हम हाई ही रहने देंगे। हाई फ्लेम पर इसको हम चार से पाँच मिनट के लिए पकाएंगे। तो ये देखिए अब इसको हम पकने देते हैं अच्छे से। ध्यान रखिएगा कि परवल को ना हमें बहुत ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना है, लेकिन हाँ कच्चा भी नहीं रहना चाहिए और इसका कलर जो है वो मेंटेन रहे। इसके लिए यहाँ पे हमने आधी छोटी चम्मच के जितना खाने वाला सोडा डाला हुआ है। इससे क्या होता है ना, इसका जो कलर है वो एकदम मेंटेन ही रहता है, मतलब ग्रीन ही रहेगा। ये देखिए आप इसका कलर अभी ही देख सकते हैं। तो इस परवल को ना हम चार से पाँच मिनट के लिए बॉईल करेंगे। बीच-बीच में आप इसको इस तरीके से चलाते रहें ताकि ये अच्छे से बॉईल हो जाए। तो ये देखिए पाँच मिनट के लिए हमने इसको अच्छे से बॉईल किया हुआ है और ये काफ़ी अच्छे से उबल चुका है, एकदम सॉफ्ट हो चुका है। परवल अब कच्चा बिल्कुल नहीं होना चाहिए। हाथ से इसको दबा कर देखिए काफ़ी अच्छे से ये सॉफ्ट है, आप देख सकते हैं ये दब भी रहा है ना। तो बस अब इसको हम निकाल लेंगे। इससे ज़्यादा हम इसे नहीं इसमें उबालेंगे, वरना ये बहुत ही ज़्यादा जो है कुक हो जाएगा, तो फिर हमारी जो रेसिपी है ना वो एकदम परफेक्ट नहीं बनेगी। तो चलिए इसको हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में। और सोडा डालने की वजह से ना इसका आप कलर देख सकते हैं, एकदम ग्रीन ही लग रहा है ना। अभी हमने इसमें फूड कलर कुछ भी ऐड नहीं किया हुआ है, लेकिन इसका कलर देखिए एकदम परफेक्ट है। तो अगर आप सोडा नहीं डालना चाहते हैं तो आप इसको स्किप करें।
और यहाँ पे हमने एक बर्तन लिया हुआ है और ये हमने आधा कप पानी लिया है। तो आधा कप पानी इसमें डालेंगे और आधे कप के जितना हमने पानी डाला है ना, और एक कप इसमें हम चीनी डालेंगे, मतलब एक कप चीनी और आधा कप पानी। अब इसको हम मिला देते हैं और इसका ना हम जो है सिरप तैयार करेंगे, मतलब शुगर सिरप जो होता है ना वो हम बनाएंगे। तो चार से पाँच मिनट का टाइम इसमें लग सकता है, मीडियम फ्लेम पर ही बनाएं। और ये देखिए यहाँ पे हमने थोड़ा सा फूड कलर लिया हुआ है, इसकी क्वांटिटी आप देख सकते हैं बिल्कुल एक पिंच से भी कम है। तो ये टोटली ऑप्शनल है क्योंकि परवल का जो कलर है वो वैसे ही ग्रीन दिख रहा है, लेकिन थोड़ा सा इससे ना कलर जो है वो बहुत ही अच्छा लगने लगेगा, तो इसीलिए हमने इस्तेमाल किया है। आप अगर इसको स्किप करना चाहते हैं तो बिल्कुल कर सकते हैं। तो ये देखिए चाशनी हमारी तैयार हो चुकी है, मतलब इसे ना एक तार या दो तार की चाशनी हमें नहीं बनाना है, ये एकदम चिपचिपा होना चाहिए, जैसे शहद होती है ना सेम उतना ही इसे चिपचिपा करना है। तो ये देखिए आप उंगलियों के बीच में आप देख सकते हैं ये हल्का सा चिपक रहा है, लेकिन तार इसमें नहीं बन रहा है। तो हमें ऐसी ही इसकी चाशनी तैयार करनी है। तो बस अब इसमें हम परवल को डाल देते हैं। जो हमने परवल उबाले हुए थे ना अभी पानी में, वही परवल इसमें डाल देते हैं और तीन से चार मिनट के लिए इसको हम और इसमें पका लेते हैं। मीडियम फ्लेम पर ही पकाएंगे ताकि ये जो चाशनी है ना अच्छे से परवल में चली जाए। तो तीन चार मिनट के लिए हमने इसको अच्छे से इसमें पका लिया है चाशनी में। अब इसको हम निकाल लेते हैं। और कलर डालने की वजह से आप देख सकते हैं ना इसका कलर कितना ज़्यादा बढ़िया लग रहा है। ये देखिए एकदम सेम जैसे मार्केट में मिलता है ना सेम वैसे ही लग रहा है ना, एकदम परफेक्ट। तो ये देखने में भी बहुत ज़्यादा सुंदर लगता है, लेकिन अगर आप कलर का इस्तेमाल नहीं करना चाहते हैं तो ना करें। अब यहाँ पे हमने एक कढ़ाई को रखा है गर्म होने के लिए, इसमें डालेंगे दो चम्मच देसी घी। आप इसकी जगह जो रिफाइंड ऑयल होता है ना उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन इसको देसी घी में बनाएँ तो ज़्यादा टेस्टी लगता है। अब यहाँ पे हमने लिया हुआ है एक कप, इसमें एक कप हमने टोटल लिया है, मतलब इसमें आधा कप दूध है और आधा कप ये मलाई है। तो मलाई भी आप देख सकते हैं और दूध हमने आधा कप है, टोटल ये एक कप है, आधा कप दूध और आधा कप मलाई का इस्तेमाल किया है। और इसी कप से नाप कर हम इसमें इस्तेमाल करेंगे मिल्क पाउडर। तो मिल्क पाउडर आप किसी भी ब्रांड या कंपनी का इस्तेमाल कर सकते हैं, मेज़रमेंट का आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। तो अब इसको हल्का सा हम गर्म कर लेते हैं और जो मलाई है ना इसी तरीके से चलाते रहेंगे तो ये अच्छे से इसमें मिक्स हो जाएगी दूध में। इस रेसिपी को आप रक्षाबंधन, होली, दिवाली कभी भी आप बनाकर एंजॉय कर सकते हैं या कोई फंक्शन पार्टी है ना उसमें भी आप इसको बना सकते हैं। बहुत ही कम पैसे में बनकर तैयार होती है। तो अब मिल्क पाउडर को ऐड कर देते हैं और लगातार इसको हम चलाते रहेंगे। इसमें जो है लम्स बिल्कुल नहीं होने चाहिए। मिल्क पाउडर काफ़ी आसानी से इसमें घुल जाता है। तो ये देखिए बस आप इसको चलाते रहिएगा, इसको स्किप बिल्कुल नहीं करिएगा, वरना क्या होता है ना ये तली में चिपकने लगता है और जलने भी लगेगा, तो उसका जो स्वाद है वो एकदम बेकार हो जाएगा। तो बस मीडियम फ्लेम पर इसको हम इसी तरीके से चलाते रहेंगे। और इसका ना हमें क्या बनाना है, मावा। तो हम मार्केट से मावा बिल्कुल भी इस्तेमाल इसमें नहीं करने वाले हैं, क्योंकि क्या होता है हमारे घरों में हर समय तो मावा अवेलेबल नहीं होता है ना। तो ये बहुत ही सिंपल तरीका है। और ये देखिए मिल्क पाउडर भी बहुत महंगा नहीं मिलता है, तो मिल्क पाउडर से हम ये मावा बना रहे हैं इस रेसिपी में इस्तेमाल करने के लिए। तो ये देखिए मावा हमारा बन चुका है, एकदम परफेक्ट है। इससे ज़्यादा हमें इसे ड्राई नहीं करना है, वरना ये बहुत ज़्यादा सख्त हो जाएगा। तो चलिए अब इसको हम निकाल लेते हैं।
तो अब इसे क्या करना है, मावा को ना हम ठंडा होने देते हैं और ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। बिल्कुल आपको लगेगा नहीं कि ये मिल्क पाउडर से बना हुआ मावा है। तो अब इसको हम निकाल लेते हैं और इसको हम ठंडा होने देते हैं। तो अभी इसमें हम कुछ भी ऐड नहीं करेंगे, तो बस इसको थोड़ा सा हम ठंडा होने देते हैं, फिर इसमें ऐड करेंगे हम शुगर पाउडर। तो मावा काफ़ी अच्छे से ठंडा हो चुका है, ये देखिए हाथ से बिल्कुल ये छूने लायक है, मतलब एकदम हमें इसे ठंडा कर देना है। उसके बाद ही इसमें ऐड करेंगे शुगर पाउडर। तो ये पिसी हुई चीनी का पाउडर है, तो यहाँ पे हमने तीन से चार चम्मच ही इस्तेमाल किया हुआ है। बाकी इसको आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम चीनी पाउडर को भी अच्छे से मिला लेते हैं। आप इसमें कुछ और भी फ्लेवर ऐड करना चाहते हैं ना, जैसे इलायची का पाउडर है या कोई भी ड्राई फ्रूट्स अगर ऐड करना चाहते हैं तो वो भी आप इसमें कर सकते हैं। तो अब इसको हमने अच्छे से मिला लिया है और ये देखिए ये खाने में <laughs> बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है ऐसे ही। तो अब क्या करना है, ये परवल को ना हम हल्का सा प्रेस करेंगे और इसकी जो चाशनी है ना उसको हम इस तरीके से निकाल देंगे, वरना एकदम गीला गीला लगेगा ना तो फिर इसकी स्टफिंग जब करेंगे थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी, मतलब ये बहने टाइप हो जाएगा। तो अब ये मावा क्या करना है, इसमें अच्छे से हमें भर देना है। तो आज हम बना रहे हैं परवल की मिठाई, वो भी बिना मावा के। तो आपने देखा है ना कि है ना ये बहुत ज़्यादा सिंपल इसको बनाना। तो इसमें आपको मार्केट से मावा लाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है और बहुत ही कम पैसे से आप बहुत ज़्यादा टेस्टी और डिलीशियस मिठाई बनाकर घर में तैयार कर सकते हैं। Rakshabandhan हो, होली, दिवाली, कोई भी festival हो या कोई पार्टी हो, आप इसको बहुत ही आसानी से, बहुत ही ईजिली आप घर में बना सकते हैं। और यकीन मानिए ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। एक बार आप इसको बनाकर ज़रूर इंजॉय कीजिएगा। तो इसको बनाना भी बहुत आसान है। आप मिल्क पाउडर से कितना टेस्टी ये मिठाई बनकर तैयार होती है आप देख सकते हैं। और ये हमने थोड़ा सा ना डेसिकेटेड कोकोनट लिया हुआ है, यानी नारियल का बुरादा, और ये थोड़ी सी हमने करौंदा चेरी ली हुई है। इसका वीडियो हमारे चैनल पर अपलोड है, हमने डाला हुआ है, आप जाकर हमारे चैनल पर देख सकते हैं। बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो अब इसे क्या करना है, जो डेसिकेटेड कोकोनट है ना, थोड़ा थोड़ा सा इसके ऊपर हम लगा देते हैं। ये ऑप्शनल है, थोड़ा सा इसमें फ्लेवर भी काफ़ी अच्छा आ जाता है। इसका जो लुक्स है ना वो भी देखने में बहुत ही बढ़िया लगता है, मतलब बहुत ज़्यादा सुंदर लगने लगता है। तो है ना बहुत ही मज़ेदार ये रेसिपी। आप देख सकते हैं इसका लुक, इसका टेक्सचर आप देख सकते हैं, देखने में लग रहा है ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। तो घर में बनाना है ना इसको बहुत ही ज़्यादा आसान। तो बाज़ार से मिठाई हमें क्यों खरीद कर लाना जब घर में ही इतनी आसानी से और बहुत ही कम पैसे से आप बना सकते हैं। तो वीडियो पसंद आई होगी ना तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। हम मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ एक नए वीडियो में।